C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग एक।
Audiobook Apni Zaban छठी जमात के लिए।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग एक का पांचवां सबक।
सबक पाँच, Hazarat Mohammad. सफ़ा नंबर इक्कीस।
अरब के शहर मक्का में अब से कोई साढ़े चौदह सौ साल पहले पैगंबर इस्लाम Hazarat Mohammad की विलादत हुई। आपकी पैदाइश से कुछ महीने पहले आपके वालिद अब्दुल्लाह का इंतकाल हो गया था, इसलिए आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने आपकी परवरिश की। जब आप छह साल के थे तो आपकी वालिदा बीबी आमना का इंतकाल हो गया। आठवां साल था कि दादा भी वफात पा गए। फिर चचा अबू तालिब ने आपकी सरपरस्ती की। ज़रा बड़े होकर आपने तिजारत की तरफ तवज्जो की और बड़ी मेहनत, दयानत और सच्चाई से कारोबारी मामलात किए। आप इस कद्र ईमानदार थे कि लोग आपको अमीन यानी अमानत वाला और सादिक यानी सच्चा कहकर पुकारने लगे थे। आप न कभी झूठ बोलते, न किसी को धोखा देते, न लेन देन के मामले में टाल मटोल और न किसी बात पर झगड़ते थे। जो वादा कर लेते उसको पूरा करते, चाहे उसमें तकलीफ उठानी पड़े या अपना नुकसान ही क्यों ना हो। अगर कहीं झगड़ा हो जाता तो लोग फैसले के लिए आपके पास आते। उसी जमाने में काबे की इमारत को नए सिरे से तामीर करने की ज़रूरत पेश आई।
सफ़ा नंबर बाईस।
चूँकि काबा तमाम अरब में सबसे ज़्यादा पाक और मोहतरम जगह समझी जाती थी, इसलिए मक्का में जितने कबीले थे सब चाहते थे ये काम हम ही करें। झगड़े से बचने के लिए मुख्तलिफ हिस्सों की तामीर मुख्तलिफ कबीलों के सुपुर्द कर दी गई। सबने खुशी खुशी अपने हिस्से का काम पूरा किया, लेकिन हिजरे अस्वद नस्ब करने के सिलसिले में एक मुश्किल आन पड़ी। हर कबीला चाहता था कि ये इज्जत हमारे हिस्से में आए और इमारत में हिजर अस्वद को हमारे ही आदमी उठाकर उस जगह लगाएँ। कई रोज तक झगड़ा होता रहा। आखिर तय पाया कि कल जो शख्स सबसे पहले काबे में दाखिल हो, वो उसका फैसला करे या खुद ही हिजर अस्वद को उसकी जगह पर नस्ब कर दे। जानते हो, अगले रोज काबे में सबसे पहले दाखिल होने वाला कौन था? ये Hazarat Mohammad थे। सब पुकार उठे, लो, वो अमीन आ गए, अब यही इस झगड़े का फैसला करेंगे। और फिर आपके फैसले ने वाकई सबको खुश कर दिया। आपने कहा, एक बड़ी और मजबूत चादर लाओ। चादर लाई गई तो आपने अपने हाथ से हिजर अस्वद उठाकर उस पर रखा। फिर फरमाया, हर कबीले का सरदार आगे बढ़े और इस चादर का एक एक सिरा अपने हाथों में थाम ले। इस तरह वो लोग हिजर अस्वद को काबे की दीवार के पास ले गए। फिर आपने अपने हाथों से उठाकर उसे सही जगह पर रख दिया। इस तरह एक बड़ा झगड़ा खत्म हो गया। सब खुश हो गए। मिलजुल कर काम करने की बरकत हर एक की समझ में आ गई। कारोबार से फुर्सत पाकर आप अक्सर मक्का के पास पहाड़ियों में चले जाते और वहां गार हिरा में अकेले चुपचाप इबादत करते और गौर फ़िक्र फरमाते। चालीस साल की उम्र में आपने इंसानों को खुदा का पैगाम सुनाया और उन्हें बुराइयों को छोड़ने और अच्छी बातों को मानने की दावत दी। जिस किताब में खुदा का ये मुकम्मल पैगाम है, उसे कुरान कहते हैं। जिस ज़माने में Hazarat Mohammad ने अपने पैगंबर होने का ऐलान किया, अरब की हालत बहुत ख़राब थी। अक्सर अरबों की ज़िंदगी कत्ल और लूट मार में गुजरती थी। पूरा अरब कबीलों में बटा हुआ था। ये कबीले बहुत मामूली बातों पर आपस में लड़ते रहते थे। लड़ाई दादा के ज़माने में शुरू होती थी तो पोतों और पर पोतों तक चलती रहती थी। जब तक एक कबीला ख़त्म ना हो जाता, लड़ाई चलती रहती थी। सुलह का कोई खाना ना था। Hazarat Mohammad ने सब मुसलमानों को एक दूसरे का भाई बनाया। उनके असरात और तालीमात से कबीलों की दुश्मनियां ख़त्म हो गईं। मुसावात और भाईचारे का सबक सिर्फ अरब तक महदूद न रहा। जहां जहां मुसलमान गए, मुसावात का तोहफ़ा साथ ले गए।
सफ़ा नंबर तेईस।
जिन जगहों पर समाज में सख्त किस्म की ऊंच नीच थी, वहाँ भी मुसावात और भाईचारे का चर्चा होने लगा। आ हज़रत से पहले अरब में औरतों की हालत बहुत ख़राब थी। बाज़ कबीले तो बच्चियों को पैदा होते ही मार डालते थे। जिन कबीलों में बच्चियाँ कत्ल ना की जाती थीं, उनमें भी औरत की हैसियत लौंडी से बेहतर ना थी। आ हज़रत की तालीमात और असर ने न सिर्फ ये कि कत्ल ज़ुल्म को ख़त्म किया, औरत को समाज में बावकार दर्जा दिया। अब औरत माँ बाप के विरसे में हिस्सा पाने लगी। दुनिया में सबसे पहले इस्लाम ने औरत की हालत को बेहतर बनाया। और भी तरह तरह की गलत रस्में आम थीं। आपने लोगों को इन बुराइयों से रोका। आपने ये तालीम दी कि खुदा एक है, वही इबादत के लायक है और मोहम्मद खुदा के रसूल हैं। इस आवाज़ का उठना था कि मुखालफतों का तूफ़ान उठकर खड़ा हुआ। मक्का के सरदारों को अपनी सरदारी ख़तरे में नज़र आने लगी। उन्होंने पहले तो Hazarat Mohammad का मजाक उड़ाया, फिर उन्हें तरह तरह के लालच दिए। आपने फरमाया, अगर ये लोग मेरे दाएं हाथ में सूरज रख दें और बाएं हाथ में चांद, तब भी मैं अल्लाह के काम से हाथ न उठाऊंगा। या तो इस काम को अंजाम दूंगा या अपनी जान कुर्बान करूंगा। फिर मक्का वालों ने आपको तरह तरह की धमकियां दी और तकलीफें पहुंचाईं कि ये आवाज़ दब जाए। उनका जुल्म बढ़ता ही रहा। वो रास्ता चलते हुए आप पर गंदगी फेंक देते, दरवाजे के सामने कांटे बिछा देते। आपको और आपके साथियों को तरह तरह से सताया जाता। आपने और आपके साथियों ने सारी मुखालफतों को तेरह बरस सब्र के साथ झेला और हक के रास्ते से बिल्कुल ना हटे। यहाँ तक कि सन 622 ईस्वी में आप मक्का छोड़कर मदीना चले गए। आपके इस सफ़र को हिजरत कहा जाता है। इस वाक़ये से एक नया सन शुरू होता है, जिसको सन हिजरी कहा जाता है। Hazarat Mohammad जब मदीना पहुँचे तो उस वक्त आपकी उम्र तिरपन साल थी।
मदीने में कुछ लोग पहले ही से इस्लाम कबूल कर चुके थे। उन्होंने आपका और आपके साथियों का दिल से इस्तकबाल किया और हर तरह की मेहमानदारी की। उन्होंने कहा, ये आने वाले हमारे भाई हैं, इसलिए हमारे मालो दौलत में बराबर के शरीक हैं।
सफ़हा नंबर चौबीस।
मदीना आकर आपने सबसे पहले एक मस्जिद तामीर की। सबने मिलकर इस काम में दिलो जान से हिस्सा लिया। Hazarat Mohammad भी सबके साथ गारा, मिट्टी और पत्थर उठाकर लाते थे। इस तरह एक छोटी सी मस्जिद बनी। इसके एक तरफ छोटे छोटे कमरों में Hazarat Mohammad और उनके घर वाले रहते थे। उनके लिए कोई महल था न दरबार, वही मस्जिद सब कुछ थी। मदीने में तशरीफ़ लाने के बाद आपकी मकबूलियत और असर में रोज़ बरोज़ इजाफा होता गया और दस साल के अंदर सारे अरब में इस्लाम फैल गया। आपने हमेशा सादा ज़िंदगी बसर की। बाजार से सौदा सुल्फ खुद लाते, बकरी का दूध खुद दुहते, अपने कपड़ों को खुद ही पेवंद लगाते, बोझ उठाते, जानवरों को चारा डालते, यहाँ तक कि दूसरों के काम भी कर दिया करते। कोई बीमार होता तो मिजाज पुरसी के लिए ज़रूर तशरीफ़ ले जाते और उसकी तीमारदारी करते। आप बच्चों से बहुत प्यार करते थे। उनके सर पर शफ़क़त से हाथ फेरते, उनके लिए दुआ फरमाते। एक बार आपने फरमाया, बच्चे तो खुदा के बाग के फूल हैं। आप बच्चों से हंसी मजाक भी करते और उनके साथ खेल में भी शरीक हो जाते। तिरसठ साल की उम्र में Hazarat Mohammad का विसाल हुआ और मस्जिद नबवी के उसी हुजरे में सुपुर्द खाक किए गए जिसमें आपकी वफात हुई थी।
सफ़हा नंबर पच्चीस। मानी याद कीजिए।
विलादत,
पैदाइश,
वफात,
इंतकाल, मौत, रहलत।
सरपरस्ती,
देखभाल, निगरानी।
तिजारत,
व्यापार,
दयानत,
ईमानदारी।
मामलात।
मामले की जमा, लेन देन।
अमानत,
वो चीज़ जो किसी के पास वक्ती तौर पर हिफाजत के लिए रख दी जाए, रखवाई हुई चीज़।
कबीला,
एक दादा की औलाद, बड़ा ख़ानदान, गिरोह।
हिजर अस्वद,
हिज्र पत्थर, अस्वद, काला। वो काला पत्थर जो काबे की दीवार में लगा हुआ है।
नस्ब करना,
लगाना।
सुलह,
मेल मिलाप, समझौता, दोस्ती।
मसावात,
बराबरी, सबका बराबर होना।
बावकार,
इज्जत वाला।
विरसा,
मरने वाले का छोड़ा हुआ माल, तरका।
रसूल,
पैगंबर, खुदा का पैगाम लाने वाला।
काम अंजाम देना,
काम पूरा करना।
जान कुर्बान करना,
जान दे देना।
हक का रास्ता,
सच्चाई का रास्ता।
हिजरत,
वतन छोड़ देना, Hazarat Mohammad का मक्के से मदीने जाना।
मकबूलियत,
मशहूर होना, शोहरत।
इजाफा,
बढ़ना।
मिजाज पुरसी,
हाल पूछना, खैरियत मालूम करना।
तीमारदारी,
बीमार की देखभाल। कोठरी, मस्जिद से मिला हुआ छोटा कमरा।
सुपुर्द खाक करना।
मिट्टी के हवाले करना, दफन करना। सफ़ा नंबर 26।
सोचिए और बताइए।
एक, Hazarat Mohammad की पैदाइश कहाँ हुई?
दो, आपको अमीन और सादिक क्यों कहा जाता है?
तीन, हिजरे अस्वद किसे कहते हैं?
चार, Hazarat Mohammad ने मिलजुल कर काम करने का तरीका किस तरह समझाया?
पाँच, आप इबादत करने और गौर फ़िक्र फरमाने के लिए कहाँ जाते थे?
छः, जिस किताब में खुदा का मुकम्मल पैगाम है उसका क्या नाम है?
सात, Hazarat Mohammad ने जब पहली बार इंसानों को खुदा का पैगाम सुनाया तो आपकी उम्र क्या थी?
आठ, आपने भी खुदा के पैगाम के ज़रिए इंसानों को क्या तालीम दी?
नौ, अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंचाने में आपको क्या-क्या मुसीबतें बर्दाश्त करनी पड़ीं?
दस, दुनिया में सबसे पहले किस मजहब ने औरतों को समाज में बाइज्जत मकाम अता किया?
यहाँ दिए हुए लफ्ज़ों से खाली जगह को भरिए।
बच्चे,
गार हिरा,
दाखिल,
इंतकाल,
फैसले,
हिजरे अस्वद,
पैगंबर।
तालीमात।
एक, कुछ महीने पहले आपके वालिद अब्दुल्ला का खाली जगह हो गया था।
दो, अगर कहीं झगड़ा हो जाता तो लोग खाली जगह के लिए आपके पास आते।
तीन, लेकिन खाली जगह को नस्ब करने के सिलसिले में एक मुश्किल आन पड़ी।
चार, आखिर तय पाया कि कल जो शख्स सबसे पहले काबे में खाली जगह हो वो उसका फैसला करे।
पाँच, और वहाँ खाली जगह में अकेले चुपचाप इबादत करते और गौर फ़िक्र फरमाते।
छः, जिस ज़माने में Hazarat Mohammad ने अपने खाली जगह होने का ऐलान किया, अरब की हालत बहुत ख़राब थी।
सात, उनके असर और खाली जगह से कबीलों की दुश्मनियाँ ख़त्म हो गईं।
आठ, एक बार आपने फरमाया, खाली जगह तो खुदा के बाग के फूल हैं। सफ़ा नंबर सत्ताईस।
यहाँ दिए हुए लफ्ज़ों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
तिजारत,
कबीला,
सुलह,
मसावात,
हिजरत,
इजाफा,
तीमारदारी।
मिजाज पुरसी।
याद रखिए,
पैगंबर इस्लाम Hazarat Mohammad के नाम के साथ स्वाद लिखा जाता है। ये अरबी फ़िक्रे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छोटी शक्ल है, जिसके मानी हैं उन पर अल्लाह का दरूद, रहमत और सलाम हो।
लिखिए।
एक, Hazarat Mohammad के वालिद, वालिदा, चचा और दादा का नाम लिखिए।
दो, Hazarat Mohammad मक्के से हिजरत करके कहाँ तशरीफ़ ले गए?
तीन, जब Hazarat Mohammad को तरह तरह के लालच दिए गए तो आपने क्या फरमाया?
चार, Hazarat Mohammad से पहले अरब की क्या हालत थी?
पाँच, Hazarat Mohammad की ज़िंदगी पर एक मजमून लिखिए।
सफ़ा नंबर अट्ठाईस।
गौर करने की बात।
आपने हमेशा सादा ज़िंदगी बसर की। बाजार से सौदा सुलफ खुद लाते, बकरी का दूध खुद दोहते, अपने कपड़ों को खुद पैवंद लगाते, बोझ उठाते, जानवरों को चारा डालते, यहाँ तक कि दूसरों के काम भी कर दिया करते थे।
इन जुमलों में लाते, दुहते, लगाते, उठाते, डालते और करते ऐसे अल्फाज हैं जिनसे किसी काम का करना या होना मालूम होता है। ये अल्फाज तरतीबवार लाना, दुहना, लगाना, उठाना, डालना और करना से बने हैं। ऐसे अल्फाज फेल कहलाते हैं। आप खुद दस ऐसे अल्फाज लिखिए जो फेल कहलाते हों।
इसी के साथ Apni Zaban भाग एक का पांचवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक छः आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.